नमस्कार दोस्तों, दीप Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पिछले वीडियो में आपने देखा होगा कि मुंबई से दो चीज़ रिपेयरिंग करने के लिए हमारे पास भेजा था। एक था स्मार्ट बल्ब और दूसरा था पैंसठ वाट का ये charger, जो कि बहुत ही महंगा charger है और ये डेड हो चुका है। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं इसको repair करने जा रहा हूँ। आप देख सकते हो 65 वाट का ये charger होने के कारण इसका क्वालिटी एक नंबर का जगह ज़बरदस्त इसका क्वालिटी है। तो इसको खोलने के लिए हमें इस तरीके से काट के खोलना होता है, क्योंकि इस टाइप का जितने भी charger होता है ना, उसका सारे के सारे जो क्लिप होता है वो अंदर से सील्ड किया हुआ रहता है। तो हमने इस टाइप से काट के चारों साइड मैंने काट लिया हूँ और काटने के बाद इसके अंदर से हमें पीसीबी को बाहर निकलना पड़ेगा और उसके बाद में इसके अंदर जो भी सामान होगा वो हम repair करने के लिए एक एक करके चेक करेंगे। जितने भी कंपोनेंट्स है ना, सारे कंपोनेंट्स मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे हम लोग कोई भी सामान को repair करने जाता हूँ तो उसको टेस्टिंग करके उनके अंदर का जो प्रॉब्लम था कि कौन सा हमारा कंपोनेंट्स ख़राब हुआ है, सारे आपको प्रोसेस आज की इस वीडियो में एकदम प्रैक्टिकली देखने को मिलने वाला है। और ये देख सकते हो आपके सामने ये जो मैं खोल रहा हूँ ना, पहली बार आपके सामने ही खोल रहा हूँ, मैंने पहले से इसको खोल के नहीं देखा था क्योंकि ये लाइव आपके सामने repair करूँगा, इसलिए मैं इस तरीके का काम कर रहा हूँ। तो सबसे पहले हमें इसका जो भी प्रोटेक्शन के लिए जो भी सामान लगा हुआ है इसके ऊपर हीट सिंक के लिए और भी प्रोटेक्शन के शॉर्ट सर्किट के लिए, वो सारे चीज़ मैं खोल देता हूँ। खोलने के बाद इसका जो मेन पीसीबी है ना, उस पीसीबी को हम बाहर निकाल के एक एक करके चेक करूँगा। और जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि जब भी कोई भी डेड का प्रॉब्लम आते हैं तो मैक्सिमम से maximum time power supply section के अंदर ही कुछ ना कुछ गड़बड़ी होता है। और ये तो पूरा का पूरा सर्किट ही पावर सेक्शन है, इसलिए हमें प्राइमरी सेक्शन के अंदर इसको चेक करना पड़ेगा, क्योंकि इसका आउटपुट में चार पोर्ट लगा हुआ है, चार में से एक भी पोर्ट से हमें कोई भी आउटपुट देखने को नहीं मिल रहा है। उसके साथ ही साथ एक जो इंडिकेटर लगा हुआ है ना, उसके अंदर भी कुछ नहीं देखने को मिल रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हो इस charger को खोलने के बाद ही एक एक कैपेसिटर ब्लास्ट हमें देखने को मिल रहा है, यानी कि ये एक एक कैपेसिटर बिल्कुल फूंक चुका है, यानी कि अंदर ब्लास्ट हो चुका है ओवर वोल्टेज के कारण। तो इसका मतलब साफ साफ हमें पता चल गया है कि ज़्यादा वोल्टेज आने के कारण ये वाली जो charger है ये बिल्कुल डैमेज हो चुका है। और इस charger की बात करें तो चार हज़ार के आसपास इसका कीमत है। तो मैं एक काम करता हूँ कि इसको सबसे पहले जो मेन कैपेसिटर, जो फूंका हुआ कैपेसिटर है, मैं उसको बाहर निकालूंगा और फिर एक एक करके सारे कंपोनेंट्स को चेक करूंगा। उससे पहले इसके साथ जो भी सामान लगा हुआ है देख सकते हो, ये एक सिलिकॉन का ये एक हीट सिंक है, ज़्यादा ओवर हीटिंग से बचने के लिए ये सारे चीज़ को इस्तेमाल किया जाता है। मोबाइल फ़ोन के अंदर भी जो सेंसिटिविटी या छोटे-छोटे जो कंपोनेंट्स होता है ना एसएमडी पैकेज का, जो ज़्यादा हीट होता है उसके ऊपर ये लगाया जाता है ताकि थोड़ा सा हीट को ऑब्जर्व करके कंपोनेंट्स को स्टेबल रखे। उसके बाद देखिए कि इसके पीछे जो कुछ कंपोनेंट्स लगा हुआ है, सारे के सारे मैक्सिमम से मैक्सिमम कंपोनेंट्स इसके अंदर एसएमडी पैकेज का लगा हुआ है। और इस साइड आप देख सकते हो कितने छोटे से या कितने कम जगह के अंदर इतने सारे कंपोनेंट्स को डाल के ये डिज़ाइन करा गया। मतलब बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड ये हमारा सर्किट है। और इस सर्किट को repair करने के लिए हमें सबसे पहले जो मेन जो चीज़ है ना वो हमें करना पड़ेगा। सबसे पहले ये जो कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर को बाहर निकाल के देखना पड़ेगा कि ये जो कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर कितना वैल्यू का है। उसके बाद हम इसके अंदर वही जुगाड़ करेंगे जो जुगाड़ हम लोग करता हूँ या करते आ रहा हूँ। वो जुगाड़ क्या है कि इसके अंदर हम सबसे पहले देखता हूँ कि कौन सा और कितने वैल्यू का कंपोनेंट्स ख़राब हुआ है। अगर वो सेम टू सेम कंपोनेंट्स हमें मार्केट से मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, हम लोग सेम टू सेम कंपोनेंट्स को लगा देता हूँ। लेकिन अगर सेम टू सेम कंपोनेंट्स नहीं मिलता है तो हम लोग क्या करता हूँ कि उसका जो इक्विवेलेंट होता है वो इक्विवेलेंट कंपोनेंट्स को हम लोग लगा देता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसको खोल के आपको इसका वैल्यू दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने फूंका हुआ जो कैपेसिटर है उस कैपेसिटर को बाहर निकाल लिया हूँ और आप देख सकते हो कि इस कैपेसिटर का वैल्यू की अगर बात करें तो आपको देखने को मिलेगा 400 वोल्ट और 39 माइक्रोफैराड का है। यानी कि इसका जो अगर वैल्यू की बात करें तो ये 39 माइक्रोफैराड है और इसका वोल्टेज की बात करें ये 400 वोल्टेज का है। मतलब हम लोग यहाँ पे 400 से 450 वोल्टेज का कोई भी कैपेसिटर लगा सकता है। लेकिन एक काम आपको करना पड़ेगा कि इसके अंदर कैपेसिटर को लगाने के लिए छोटा या पतला कैपेसिटर लगाना पड़ेगा, क्योंकि अगर मोटा कैपेसिटर लगाओगे तो ये जगह में जुटेगा नहीं। तो आप देख सकते हो कैपेसिटर को निकालने के बाद जब मैंने इसको चेक करा तो इसके अंदर जो फ्यूज लगा हुआ है ना, ये फ्यूज भी हमारे को ख़राब मिला है। तो ये फ्यूज भी हम सबसे पहले बाहर निकालेंगे और उसके बाद मैं आपको चेक करके दिखाएंगे। और उसके बाद जो भी काम करूँगा ना वो मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूँ। जो रिपेयरिंग का काम होता है ना, आपको एक एक करके ढूंढना होता है कि कौन सा खराब कौन सा चीज़ ख़राब हुआ है। अगर कोई भी कंपोनेंट्स फिजिकली डैमेज हुआ है तो वो आपको तो देखते ही पता चल जाता है, लेकिन जो चीज़ अंदर से ख़राब होता है ना उसको हमें टेस्टिंग करके ढूंढने के बाद ही हमें पता चलता है हाँ कि यही कंपोनेंट्स ख़राब हुआ है। तो इसलिए आपको एक एक करके जो लाइन में चलता है ना उस सीक्वेंस के हिसाब से हमें एक एक चीज़ को, एक एक कंपोनेंट्स को मेजरमेंट करते हुए आगे बढ़ना है। तो जल्दी से मैं इस कंपोनेंट्स को या ये जो फ्यूज आप देख रहे हो, इस फ्यूज कंपोनेंट्स टाइप का फ्यूज, इस फ्यूज को बाहर निकल के आपको जो है दिखाता हूँ। ये देखिए हमने फ्यूज को बाहर निकाल लिया हूँ और ये फ्यूज आपको मार्केट से आसानी से नहीं मिलेंगे, लेकिन हमारे पास ये वाली फ्यूज स्टॉक में रहता है। अगर आप में से किसी को भी इस टाइप का फ्यूज को चाहिए जो कि तीन एम्पियर का होता है, ये आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे ऑनलाइन स्टोर पर, Deep Electronics lab shop dot in पर। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, चलिए आपको दिखा देता हूँ वो वाला भी।
तो ये जो आप फ्यूज को देख रहे हो ना, ये ख़राब वाला फ्यूज है और हमारे पास आप देख सकते हो ये अच्छा वाला फ्यूज़ है।
दोनों का जो रेटिंग है, रेटिंग की बात करें तो दोनों के दोनों सेम है। तो अभी अभी ये जो मैंने निकाला हूँ इसको भी आपको चेक करके दिखा देता हूँ और इसको भी चेक करके दिखा देता हूँ मल्टीमीटर के माध्यम से, ताकि आपको पता चले कि इसके अंदर से जो भी कंपोनेंट्स निकाला हूँ सारे के सारे डैमेज कंपोनेंट्स है। तो यहाँ पे जो आप पे पेस्ट लगा हुआ देख रहे हो ये ख़राब वाला है और जिसके अंदर कुछ भी लगा नहीं है ये हमारा अच्छा वाला ओके कंडीशन में है। अभी मैंने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज पर रखा हूँ। तो सबसे पहले ये जो ख़राब वाला है ना, इन दोनों टर्मिनल को जब मैं टच कर रहा हूँ तो देखिए कोई भी बीप साउंड हमें सुनने को नहीं मिल रहा है। दोनों टर्मिनल को टच करने के बाद भी यहाँ पे हमें बीप साउंड आना चाहिए था। तो उसी के हिसाब से जब मैं अच्छा वाला को टच करता हूँ देखिए बीप साउंड हमें सुनाई दे रहा है। मतलब हमारा ये वाला ख़राब हो गया है। अब हमें तो पता चल गया है कि एक फ्यूज ख़राब हुआ है और एक कैपेसिटर ख़राब हुआ है, लेकिन इसके अंदर जो कैपेसिटर पहले से लगा हुआ है ये 39 का है, 39 माइक्रोफैराड का है और 400 वोल्ट का है। तो 39 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर हमें मार्केट से आसानी से नहीं मिलेंगे। हमारे पास एक 82 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर है, तो मैं इसी को इसके अंदर लगाने वाला हूँ। क्यों लगाऊंगा इसको? क्योंकि इसके अंदर तीन सेम वैल्यू का कैपेसिटर पहले से ही लगा हुआ है। मतलब इसके अंदर 39 का क्या अगर 40 हम पकड़ लेंगे तो तीनों के मिला के हो रहा है 120 माइक्रोफैराड और 400 वोल्ट। उसी के हिसाब से जब हम इसको लगाने जाएंगे तो यहाँ से एक कैपेसिटर को मैं खोल देंगे और एक कैपेसिटर को खोलने के बाद इसको लगा देंगे तो ये 120 के आसपास कैपेसिटर का जो भी वैल्यू होंगे वो हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं एक को खोल लेता हूँ। पहले से ही मैंने एक के कैपेसिटर को खोल दिया हूँ जो फट गया था। अब मैं इसको भी खोल लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये जो मैंने कैपेसिटर अभी अभी खोला हूँ ये 39 यू एफ एंड 400 वोल्ट का है, आपको साफ साफ देखने को मिल रहा होगा। और पहले जो खोला था उसका भी वैल्यू सेम ही था, तो मैंने इसको निकाल लिया हूँ और इसके जगह पे दोनों के जगह पे मैं ये 82 माइक्रोफैराड कैपेसिटर को इस्तेमाल करने वाला हूँ। तो ये स्टेबल हो जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम इन फ्यूचर में भी नहीं आएंगे। तो इसको हम कैसे लगाएंगे, थोड़ा सा इसके अंदर जगह कर लेता हूँ ताकि इसके अंदर स्पेस बहुत ही कम है, इसलिए मैं थोड़ा सा इसको मैं फिक्स कर लेता हूँ। दोस्तों बहुत ज़्यादा कोशिश करने के बाद भी ये वाली जो कैपेसिटर है ना इसके अंदर फिटिंग नहीं हो रहा था, और बाहर अगर कर देंगे तो इसके जो ये वाला हिस्सा है ना इसके अंदर घुसेगा नहीं। तो हमारे पास अब दो रास्ता बच रहा है। पहला रास्ता ये है कि दोनों कैपेसिटर की मदद से हमें इसको चलाना पड़ेगा, या तो सेम कैपेसिटर हमें मार्केट से लेकर आना पड़ेगा, लेकिन मार्केट से आसानी से नहीं मिलेगा। इसलिए हमारे पास आज जितने भी स्क्रैप बोर्ड है तो उन सारे स्क्रैप बोर्ड को ढूंढते हुए चन्नी चन्नी करके ढूंढने के बाद मुझे ये वाला कैपेसिटर मिला है जो कि 450 वोल्ट का है और 4.7 यूएफ का है। तो मैं इसको यहाँ पे लगाने वाला हूँ, तो यहाँ पे एक काम कर जाएगा। तो मैं इसको लगा के मैं अपना जो फ़ोन है ना, मोबाइल फ़ोन ये वाला, ये भी मैं आपको चार्ज करके दिखाता हूँ ताकि आपको पता चले कि जो भी मैं काम करूँगा वो 100% वर्क करेगा कि नहीं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि ये जो कैपेसिटर अभी अभी मैंने इसको खोला हूँ ना, तो इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ और फिर आगे की जो प्रोसेस होंगे कैपेसिटर के साथ साथ ये वाला जो फ्यूज़ था ना, इन फ्यूज़ को तीनों चीज़ को लगा देता हूँ और फिर मैं इसके अंदर लाइन देकर आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने सारे जो ख़राब कंपोनेंट्स है वो हमने बदल दिया हूँ। बदलने के बाद नज़ारा कुछ आपको इस तरह से देखने को मिलेंगे। अब इसको बारी आते हैं टेस्टिंग करने का। तो इसको टेस्ट करने के लिए आपको यहाँ पे एक छोटा सा इंडिकेटर देखने को मिल जाएंगे। अगर हमारा ये charger ठीक हो गया है तो यहाँ पे आपको इंडिकेटर जलने के लिए देखने को मिल जाएगा। तो अभी मैं फ़िलहाल इसको इस तरीके से रखता हूँ ताकि आपको ये इंडिकेटर देखने को मिले, और ये इंडिकेटर देखने को मिलेंगे इसलिए मैं इसके अंदर पावर भी दे देता हूँ और पावर देकर आपको चेक करा देता हूँ कि हमारा ये वाला जो charger है वो repair हुआ है या नहीं। तो इसके लिए मैं एसी सप्लाई देने वाला हूँ। यहाँ पे हमारा कॉर्ड रहा। अब मैं इसको सबसे पहले सीरीज पर चेक करेंगे। जैसे सीरीज में चेक करा, देखिए हमारा ये इंडिकेटर जल गया है, आपको देखने को मिल रहा है। अगर नहीं मिल रहा है तो मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। आपको देखने को मिल रहा है कि ये लाइट कितना तेज़ी के साथ ग्लो कर रहा है। मतलब हमारा ये जो charger है ये बिल्कुल 100% ओके हो गया है। अब मैं इसको सीरीज से निकाल लेता हूँ और सीरीज से निकालने के बाद मैं डायरेक्ट लाइन पर देता हूँ। डायरेक्ट लाइन पर दिया और यहाँ पे मैंने स्विच को दे दिया। डायरेक्ट लाइन पर देने के बाद देखिए कि हमारा ये charger बिल्कुल 100% ओके हो गया है। तो अगर आपका भी कोई भी सामान ख़राब हो गया है और आप इसको repair करवाना चाहते हो हमारे द्वारा कुरियर के मदद से आप हमारे Electronics LAB पर सेंड कर सकते हो। वो क्या करेगा कि हम आपका जो सामान है वो repair करके फिर से आपके पास भेज दूंगा। अभी मैं इसको पैक कैसे करेंगे ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। पैक करने का तरीका भी आप देख लीजिए ताकि ऐसा ना लगे कि हमने ये जो काम करा हूँ ये प्रोफेशनल नहीं हुआ है, क्योंकि ये जो सामान है ना ये सील्ड करा हुआ था अंदर से, तो ये खोलना बहुत ही मुश्किल है, इसलिए हमको काट के ही खोलना पड़ता है इस टाइप का कोई भी अगर सामान आते हैं तो। तो इसको अच्छे से पैकिंग करने के लिए सबसे पहले इसके ऊपर का जो भी हीट सिंक वगैरह लगा हुआ था ये सारे के सारे हम लगा देंगे। सबसे पहले पीछे का ये वाला जो हिस्सा है ना ये लगाना बहुत ही ज़रूरी है। ये मतलब बहुत ही काम आते हैं, जब ये ओवर हीटिंग हो जाता है तब बहुत ही काम में आता है ये वाला चीज़। तो मैं यहाँ पे लगा दिया हूँ। और यहाँ पे ये इस हिस्से को अंदर डालने के लिए तो यहाँ पे इस चीज़ को भी हमें रिमूव करना पड़ेगा। तो इसके लिए जो भी प्रोसेस होते हैं मैं जल्दी से ये कंप्लीट कर लेता हूँ और फिर मैं आपको इसको प्रोफेशनली पैकिंग करके भी दिखाता हूँ।
हाँ भाई, कैसी लगी? आगे स्वाद।
तो ये जो charger है ना, पैकिंग भी एकदम बिल्कुल एक नंबर तरीके से हो गया है। ऐसे लग रहा है कि यहाँ पे किसी ने डिज़ाइन करके रखा है, तो कोई भी दिक्कत नहीं होंगे जब ये कैरी करेंगे तब भी, और घर पे रहेगा तब भी कोई ऐसा नहीं लगेगा कि यहाँ पे हमने कटिंग करा था। अब ऊपर कुछ चीज़ें लिखी हुई है, जैसे कि आप यहाँ पे आपको चार पोर्ट देखने को मिल जाएंगे, U S B one, U S B two, type C one, type C two. तो हम अपने ये फो-, इस फ़ोन को चार्ज करने के लिए किस जगह पे लगाएंगे हमारा ये वाला हिस्से को, तो एक बार देख लेता हूँ। तो ऊपर कुछ जो इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि यू एस बी ऑन के ज़रिए आउटपुट होगा फाइव वोल्ट वन एम्पियर और फाइव वाट। और यू एस बी टू की बात करें तो यहाँ पे फाइव वोल्ट थ्री पॉइंट ज़ीरो एम्पियर पंद्रह वाट का ये आउटपुट करेगा। क्योंकि हमारा ये फ़ोन बीस वाट तक सपोर्ट करेगा, तो हम क्या करते हैं कि इसका जो टाइप यू एस बी टू है ना, तो उसके साथ में इसको लगा देता हूँ। और फिर सबसे पहले इसको लगाने से पहले मैं इसको एसी सप्लाई दे देता हूँ। एसी सप्लाई देने के बाद यहाँ पे देखिए ये लाइट जल चुका है, और लाइट जलने के बाद मैं इसके अंदर ये वाले हिस्से को डाल देता हूँ। और डालने के बाद मैं क्या करता हूँ कि ये जो हमारा पिन है ना, इस पिन के मदद से ये देखिए फ़ोन, इस फ़ोन के अंदर मैं लगा देता हूँ। ये देखिए चार्ज अभी आपको 76% चार्ज दिखा रहा है, अभी भी चार्ज हो रहा है। देखिए बिल्कुल एक नंबर तरीके से चार्ज हो रहा है। मैं थोड़ी देर इसको मैं रखता हूँ और देखता हूँ कि ये चार्ज कितने तेज़ी के साथ हो रहा है। तो आप देखने को मिल रहा होगा यहाँ पे बिल्कुल इसी के साथ मैं कनेक्शन करके रखा हूँ। अगर नहीं पता है तो एक बार मैं खोल के फिर से लगा देता हूँ ताकि आपको पता चले कि ये चार्ज हो रहा है कि नहीं। फिर से लगा रहा हूँ, देखिए ये 76%। तो मैं कुछ देर यहाँ पे रखता हूँ और देखता हूँ कि हमारा ये चार्ज कितने तेज़ी के साथ हो रहा है। देख सकते हो 65 वाट का ये charger है, मतलब बहुत ही तेज़ी के साथ हमारा ये charger होगा। लेकिन हमने यहाँ पे जो लगा के रखा हूँ ना, ये हमारा 15 वाट तक ही ये आउटपुट करेगा। इसलिए मैं थोड़ी देर यहाँ पे रखता हूँ और देखता हूँ कि कितने देर में चार्ज होता है। तो चलिए दोस्तों, आप देख लेता हूँ कि कितना परसेंट चार्ज हुआ है। मैंने लगभग एक मिनट के आसपास इसको चार्ज में लगा के रखा हूँ। आप देखिए कि यहाँ पे 79 परसेंट हो चुका है, मतलब एक मिनट से थोड़ा सा ज़्यादा समय हुआ है। और यहाँ पे लगभग पहले तो छिहत्तर था, अभी उनासी हो चुका है। मतलब ये हमारा charger बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है, हंड्रेड परसेंट तरीके से। अभी इसके अंदर जो प्रॉब्लम था बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ओके हो गया है। तो अगर आपका भी कोई सामान ख़राब हो गया है तो आप हमारे सर्विस सेंटर पर भेज सकते हो कुरियर की मदद से। अगर आपको हमारा एड्रेस चाहिए तो आप हमें मेल कर सकते हो, उसके बाद व्हाट्सएप भी कर सकते हो। व्हाट्सएप आपको कहाँ पे मिलेंगे मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आप हमारे व्हाट्सएप के जरिए कांटेक्ट करोगे। तो सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मैं यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है Deep electronics lab online store. Deep electronics lab online store के सर्च करने के बाद आपको एक काम करना पड़ेगा, थोड़ा सा नीचे जाना पड़ेगा। और नीचे जाने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे दीप Electronics LAB शॉप, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो हमारा जो ऑनलाइन वेबसाइट है ना, जहाँ पे जहाँ पे हम लोग जो सामान है सारे के सारे सामान को सेल करता हूँ, तो यहाँ पे इसको खोलने के बाद आपको यहाँ पे देखिए नीचे आपको दो एक मेनू देखने को मिलेंगे। एक तो आपको देखने को मिल जाएंगे मैसेंजर के माध्यम से हमारे साथ कांटेक्ट करने के लिए आपको देखने को मिल जाएंगे। तो जैसे ही आप इस मैसेंजर के लोगों के नीचे जो व्हाट्सएप का लोगो आपको दिख रहा है ना, उसके ऊपर क्लिक करना है नीचे, तो आपने आप ही आपका जो व्हाट्सएप है वो व्हाट्सएप ओपन हो जाएगा। और व्हाट्सएप ओपन होने के बाद आप जो है हमें मैसेज भेजकर जो भी क्वेरीज है वो आप पूछ सकते हो, और जो भी आपका सामान है सारे के सारे सामान जो है आप हमारे सर्विस सेंटर पर भेज सकते हो अपने repair करवाने के लिए। तो मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये वाली वीडियो बहुत ही पसंद आया। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और इसी प्रकार के वीडियोस अगर आप आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए उसे ऑल द बेस्ट.